नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश हलवाई, आप सभी को दीपावली, धनतेरस एवं भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आपको बताऊँगा चार Barfi, bournvita, chocolate, mango और अंजीर। तो चलिए शुरू कर। ये तीन किलो हमने मीठा मावा लिया है, यानी कि मीठा खोया तैयार किया हुआ। हमने पहले से ही इसको तैयार करके रखा था, आप चाहें तो रेडीमेड मीठा मावा मंगा सकते हैं। और आपको मीठा मावा घर पे बनाना है तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूँगा, ऊपर I card में आपको बटन मिल जाएगा मीठा मावा कैसे बनाएँ, ठीक है। इसमें आपको चीनी वीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी मीठा ही है, ये तैयार है, ठीक है। इसको आपको सिर्फ गर्म करना है। और जो आपके पास मीठा मावा है तो पहले आप देख लें, अगर बाहर से मंगाते हैं कि कितना लूज़ है, यानी कि ज़्यादा नरम हो तो थोड़ा आप ज़्यादा सेक लें, ठीक है। लेकिन अभी हमें तो सिर्फ गर्म करना है। मैं आपको Barfi बनाना बता रहा हूँ फ्लेवर की। मैं आपको चार फ्लेवर की Barfi बनाना बताऊँगा, एक bournvita, चॉकलेट, केसर अंजीर और मैंगो। ये हमने डाल दिया इलायची पाउडर। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद आपको सभी चौकों चौकियों में साढ़े सात सात सौ ग्राम ऐड कर देना है, ठीक है, फिनिशिंग के साथ। नीचे का लेयर, ये डबल लेयर की Barfi है, ठीक है। और अगर आप घर पे बना रहे हैं तो कम क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। मैं आपको सिर्फ बनाने की पद्धति बता रहा हूँ। आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं, पचास किलो बनाइए या ढाई सौ ग्राम बनाइए या पाँच सौ ग्राम, लेकिन बनाने की पद्धति यही है, यानी कि प्रक्रिया। और वैसे आप चाहें तो क्रश की जगह आप मैंगो का पल्प भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अंजीर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो दो है वो तो हमने आपको नेचुरली बताया है। ये चार Barfi हमारा नीचे का लेयर सेट हो चुका है। उसके बाद लिया ये हमने मैंगो क्रश, इसकी जगह आप मैंगो पल्प भी ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप मैंगो पल्प लेते हैं तो 500 ग्राम पल्प ले सकते हैं, और ये भी हमारा 500 ग्राम मैंगो क्रश है। तो गैस को ऑन कर लेना है। इसको आपको थोड़ा सा इसमें चाशनी रहता है ना वो जलाना है, क्योंकि डायरेक्ट ऐसे लेंगे ना तो आपका जो मीठा मावा तैयार है ना वो ज़्यादा लूज हो जाएँगे, तो आपकी Barfi नरम हो जाएगी। थोड़ा सा पकाने के बाद आपको इसमें ना अपनी चौकी के हिसाब से माल डाल देना है, यानी कि लगभग हम इसमें डालेंगे एक के जी माल। ये मीठा मावा आ गया एक किलो, ठीक है। इसके साथ भी हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ताकि ऊपर का लेयर चढ़ाने में आसानी हो। थोड़ा लूज रहेगा ना तो ऊपर का लेयर अच्छे से सेट हो जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। और इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा मैंगो का। आप चाहें तो हल्का सा कलर इस्तेमाल कर सकते हैं, अन्यथा रहने दें क्योंकि क्रश से ही कलर आ जाएगा।
ये देखिए कलर भी अच्छा आ गया, लाइट कलर है। अगर आपको ज़्यादा कलर वाला चाहिए तो आप कलर ऐड कर सकते हैं। चौकी में अच्छे से सेट कर देंगे इसको। इतना सिंपल तरीके से और आसानी से आपको कोई नहीं बताएगा। मैं आपके सामने कोई भी अपना सीक्रेट नहीं रख सकता। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक, कमेंट, ठीक है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही वीडियो आपके पास हमेशा मिलते रहें। और आप हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, Mukesh yadav cooking के नाम से है, उस पर भी मैं वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। ये देखिए मैंगो Barfi हमारी तैयार हो गई। नेक्स्ट अंजीर, ये केसर अंजीर का क्रश है, ये आपको फ्लिपकार्ट पे आराम से मिल जाएगा। ये भी हमें 500 ग्राम ही डालना है। गैस को ऑन कर लेंगे, इसको भी थोड़ा सा सेक लेंगे। और इसके बाद जो Barfi रहेंगी ना वो बहुत बेस्ट है, bournvita, bournvita Barfi वो खाने में बहुत ही गजब की लगती है, तो एक बार उसको ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए हमने अच्छे से सेक लिया, इसमें भी हमने मावा ऐड कर दिया। ये सब मीठा मावा है। आप लोग कमेंट में बोलते हैं ना आपने चीनी तो नहीं डाला, चीनी कब डाला, तो आप लोग वीडियो को अच्छे से देखा करें, सुना करें, उसके बाद ही कोई रेसिपी ट्राई करें। इसको थोड़ा अच्छे से सेक लें बस, है ना, क्योंकि ये क्रश है ना थोड़ा वैसा रहता है, लूजपन ज़्यादा रहता है, तो अच्छे से पका लें बस। आपकी Barfi नरम नहीं रहनी चाहिए। ये भी देखिए होगा, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आप चाहें तो इसमें हल्का सा कि कलर लगा सकते हैं, ठीक है, चॉकलेट कलर नॉर्मल, तो आपका अंजीर का बिल्कुल कलर आ जाएगा, लेकिन हमने इसमें कलर नहीं ऐड किया है। आप हल्का सा चॉकलेट कलर इस्तेमाल कर सकते हैं या हल्का सा पिंक। इसको भी हम अच्छे से सेट कर देंगे। वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, फटाफट आपको बता दे रहा हूँ। ये सेट हो चुकी, ठीक है। फिनिशिंग पे आपको बहुत ही ध्यान रखना है, जितनी अच्छी फिनिशिंग रहेंगी उतना ही बेस्ट आपकी Barfi दिखेंगी। इसके बाद bournvita लिया है हमने, ये ये आपको आराम से मेडिकल पे मिल जाएगा और किसी किराना दुकान पे भी मिल जाएगा। इसमें भी हमने उतना ही मावा ऐड किया है, एक के जी जितना।
मैं आपको क्वांटिटी बता रहा हूँ कितने में कितना डालना है। ये हमने bournvita लिया था ना, तीस रुपये का पैकेट आता है, तो थोड़ा सा बचा लिया है ऊपर से डेकोरेशन के लिए, बाकी इसमें पूरा ऐड कर दिया है। लेकिन इसका टेस्ट अच्छा आता है और इसके जो दाने ना वो कुरुम कुरुम करते हैं ना, बहुत ही लाजवाब टेस्ट रहता है। इसको भी आपको नॉर्मली ही सेकना है, सिर्फ लेयर लग सके। ये भी रेडी हो चुका, ठीक है। इसमें भी आपको कोई कलर इस्तेमाल नहीं करना है। देखिए bournvita से ही कलर हो चुका है। किसी भी Barfi में मैं आपको आज कलर डालना नहीं बताऊंगा, और आपको फिर भी डालना है तो आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें किसी भी Barfi में कलर ऐड नहीं किया है। जब आप बनाएंगे ना तो आपको समझ में आएगा। इसकी भी हम फिनिशिंग कर देंगे। ऊपर से हमने bournvita डाल दिया है बचा हुआ, यानी कि टोटल bournvita आपको फिनिश कर देना है। अगर आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं तो कम डालें। ये देखिए, ये भी अच्छे से सेट हो चुकी है bournvita Barfi. चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट Barfi पे, वो है सबसे बेस्ट चॉकलेट। लेकिन वीडियो को स्किप ना करें, आपको समझ में नहीं आएगा, बाद में कमेंट में आप ज़्यादा परेशान करते हैं मुझे। ये रेडी हो गई bournvita Barfi. ये है चॉकलेट सिरप, ये भी आपको आराम से मिल जाता है मार्केट में। ये आपको 50 ग्राम ऐड करना है। इसके बाद ये मावा एक के जी मीठा। और मैं फिर से कहूँगा, अगर आपको मीठा मावा बनाना नहीं आता है तो उसका मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा मीठा मावा कैसे बनाएं, और ऊपर I card में आपको बटन भी मिल जाएगा मीठा मावा कैसे बनाएं। इसको भी आपको गर्म ही करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चॉकलेट पाउडर 50 ग्राम। आप अच्छा लें, क्योंकि चॉकलेट पाउडर भी कई प्रकार के आते हैं, तो बढ़िया से बढ़िया लें। और 50 ग्राम आपको ऐड करना है, इससे कलर भी आ जाएगा। इसमें कलर आपको डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं रहेगी, एकदम बढ़िया कलर आएगा चॉकलेट का और टेस्ट भी लाजवाब आएगा।
ये भी देखिए अच्छे से सेट हो चुकी है। और ये मोबाइल से मैं वीडियो बनाता हूँ ना, तो कलर कभी अलग कभी कैसा भी दिखता है, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि जब अलग कलर दिख रहा था अब आपने कलर ऐड कर दिया, तो बिल्कुल भी कलर ऐड नहीं है। आप आगे देखना। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितना आप लोग वीडियो शेयर करेंगे, मुझे मिठाई की और रेसिपी बनाने में उत्सुकता पैदा होती है। तो आप जितना सपोर्ट करेंगे उतना ही मैं बढ़िया से बढ़िया आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा। देखिए कलर अभी है ना अलग अलग चेंज हो रहे हैं, है ना। तो ये मोबाइल की वजह से है, बाकी हमने किसी में कलर नहीं डाला है। ये हमारी चार Barfi तैयार हो गई, bournvita chocolate.
ये देखिए पाँच से छः घंटे के बाद हम कटिंग कर रहे हैं। पहले हम bournvita Barfi की कटिंग करेंगे। तो ये परफेक्ट सेट हो चुकी है। जिस तरह से चाकू चल रहा है आपको समझ में आ रहा होगा, ना ही हमारी Barfi कोई भी कड़क है और ना ही नरम, एकदम मीडियम परफेक्ट Barfi है। आप जैसा चाहें वैसे पीस की कटिंग कर सकते हैं और इसका टेस्ट काफ़ी लाजवाब है। और इसका देखना लुक तो अभी बहुत ही बढ़िया, ये हमने डबल लेयर की Barfi बनाया ना, तो बहुत ही बढ़िया शानदार लुक है इसका। देखो बहुत ही ज़बरदस्त कलर का कॉम्बिनेशन है। तो आप इसको आराम से चौकी में लगाएं, आप चाहें तो कम क्वांटिटी में घर पे भी बनाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए bournvita Barfi का लुक, ऊपर से हम लगा देंगे हल्का सा पिस्ता, गजब की शाइनिंग है ना। ये है मैंगो, इस पर भी हम बर्फ़ लगा देंगे फटाफट। वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं कर रहा हूँ, तेरह चौदह मिनट का वीडियो है, इसमें चार Barfi आपको दे दिए हैं, और क्या लोगे, साढ़े तीन मिनट का एक वीडियो हो गया। और इसमें आप चाहें तो कुछ क्रश वगैरह कम ज़्यादा डाल सकते हैं आप अपनी दुकान के हिसाब से, ठीक है। इसमें देखिए इसकी भी बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग निकला है Barfi का। तो आप आसानी से घर पे चार फ्लेवर की Barfi बनाएं, क्योंकि दिवाली कल है, आज नहीं है। ये भी देखिए इसका भी शानदार लुक है। इस पे भी हम ऊपर से पिस्ता वगैरह डाल देंगे, बहुत ही बढ़िया लुक आएगा mango Barfi, ठीक है। ये देखिए ज़बरदस्त। इसके बाद हम चॉकलेट Barfi की कटिंग करेंगे। आप चाहें तो बर्फ इस्तेमाल करें चांदी का, नहीं तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, लेकिन वीडियो शेयर करना आपको भूलना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये भी बहुत ही बढ़िया कटिंग हो रही है। ये चॉकलेट Barfi है, इसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा है। और आपको Barfi डालते समय ख़ास ध्यान रखना है कि Barfi कोई भी कड़क या नरम पे ध्यान रखना है। बर्फ़ियाँ कड़क हो जाती हैं तो भी टेस्ट नहीं आता है, और ज़्यादा लूज रह जाएँ तो भी टेस्ट नहीं आता है। इसका भी देखिए बहुत ही बढ़िया लुक है। इसको भी हम ट्रे में लगा लेंगे। आप पीस भी चाहे वैसे कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर और आपको Barfi की डिज़ाइन की वीडियो देखना है ना, तो मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। उसमें मैंने काफ़ी सारी डिज़ाइन की Barfi कटिंग की है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। इस पर भी हम ऊपर से पिस्ता डाल देंगे और ये हमारी तैयार हो गई चॉकलेट Barfi. देखिए शानदार लुक के साथ। यह है anjeer Barfi. इस पर भी आपको जिस पे बर्फ़ लगाना है लगा सकते हैं। और आपको अंजीर की Barfi अगर प्योर चाहिए तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा anjeer Barfi का। इसका भी फीस अच्छा है, देखिए फिनिशिंग इसकी भी बहुत ही बढ़िया है। इसको भी आप चौकी में अच्छे से सेट कर लें, ऊपर से पिस्ता डाल दें। आप चाहें तो दूसरा किसी से बादाम का चूरा भी गार्निश कर सकते हैं। ये देखिए चारों Barfi हमारी बन के तैयार हो गई। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट।